नमस्कार दोस्तों, RC study में आपका स्वागत है। आज हम लोग अध्ययन करेंगे खाड़ी तथा लैगून किसे कहते हैं। तो अब जो है खाड़ी, खाड़ी समुद्र पानी के ऐसे जलाशय को कहते हैं जो किसी ओर से सागर या महासागर से जुड़ा होता है और जिसके इर्द गिर्द काफ़ी हद तक ज़मीन से घिरा हो। उदाहरण बंगाल की खाड़ी। जैसे यहाँ पर जो है यह भारत है, तो इसके किनारे जो है यह बहाव के द्वारा यहाँ पर जो है कुछ मिट्टियाँ आने लगती हैं और यह एक जलाशय, छोटा जलाशय के तौर पर इस किनारे किनारे बना होता है, इसे ही खाड़ी बोला जाता है। जैसे यहाँ पर कुछ भाग में बना है, फिर गुजरात की तरफ यहाँ पर यानी कच्छ जिसको बोलते हैं इसके तरफ बना है, यही जो है खाड़ी होता है। फिर उसके बाद जो है लैगून, तो लैगून किसी समुद्र या महासागर के किनारे पर बने या बनने वाला एक उथला जल क्षेत्र होता है जो किसी पतली स्थलीय पेटी द्वारा थोड़ा बहुत या पूरा अलग होता है। जैसे यह जो है यहाँ पर जो है इसमें से पानी इस, इस तरफ पे पहुँच रहा है, जा रहा है, और यहाँ से थोड़ा सा मिट्टी है और इससे इस पार यानी जाता है, और यह जो है उथला क्षेत्र है, यानी पूरी तरह से यह गहरा नहीं है, तो इसे ही बोला जाता है लैगून बोला जाता है। यह उथला जल क्षेत्र होता है और यहाँ पर पतली स्थानीय या स्थलीय पेटी होती है और इसके द्वारा यह पानी इस तरफ जाता है, तो इसे बोला जाता है लैगून।